हलो फेंट्स बिहार चुनाव एंडिये को पूर्ण बहुमत आज जड़ी सबसे बड़ी पार्टी अच्छी शुरुवात के बाद भी बहुमत से दूर रह गया महागड़ बंदन बिहार विधान सबाचुनाव के नतिशी आ चुके हैं और 253 विधान सबाच सेटो वाले इस राज्ये में एक बाद फिर एंडिये के सरकार बनाने का जनादेश मिला है बिहार में सरकार बनाने के लिए 122 सीटों के बहुमत की जदरत है और अंडिये ने 125 सीटे जीत कर यह एहम आकड़ा पार कर लिया है अंडिये को काटे के टकर देने वाला महागडबंदन बहुमत के आकड़े से थोड़ा पीचे रहा गया महागडबंदन को 110 सीटे हासिल हुई है जेडियो को 47 सीटे मिली है AIM ने अच्छा बंदरजन करते हुए पांच सीटों पर जित दर्ज की है बहुजन समाज पार्टी ने भी एक सीट पर जित दर्ज की जेडियो का विरुद करते हुए बिहार विदान सबा चुना में अकेले दंपर मैदान में उतरी चिराक पासवन की लोग जन्शक्ती पार्टी लगे पीको सिर्फ एक सीट ही हासिल हुई है एक सीट निदलिय के हिससे आई हैं महागडबंदं की अगवाई करने वाली पार्टी रास्टे जन्ता तल आज जेडि 75 सीटों के साथ सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी हैं भात्य जंता पार्टी ने भी अपनी सीटों में इजाफा किया है और वह चोहतर सीटों के साथ दूसरे नंबर पर हैं साल 2015 में आज जेडी ने 80 और बीजेपी तरपन सीट जीती थी बीजेपी और अन्य से होगी दल क सब्सक्राइब के कारण अंडिया को बहुत मिल गया है लेकिन इस चुनाव में मुख्यमंति निद्रिश कुमार की पार्टी जंतर दल युनाइटेट जेडियों का पर्दशन बहुत अधित उत्साहित करने वाला नहीं रहा साल 2015 में 41 सीट जिरने वाली जेडियों को इस ब वाति रुजान में महागडबंदन ने बड़त बनाई हुई थी तब ऐसा लग रहा था कि महागडबंदन सरकार बनाने लाइक बाहुमत हासिल कर सकता है लेकिन दो पहर करीब 12 बजे के बाद से एंडिया ने रफ्तार पकड़ी और रुजान में बिजेपी और जेडियों क कि कुल सीटे महागडबंदन के हक में जाती दिख रही सीटों से आगे दिखने लगी एंडिया ने रुजान में एक बार बड़त बनाई तो फिर इसे आखें तक कायम रखा बीच में महागडबंदन कभी-कभी इस फासले को कम करता दिख रहा था लेकिन आखरी नतीजों म में बहुत कम आगड़ा एंडिया ने हासिल किया हाला कि बीच में एक समय ऐसा भी जब लगा था कि महागडबंदन सो का आगड़ा भी नहीं पात करता था लेकिन शाम के बाद महागडबंदन की सीटे लेकिन बड़ी तो बहुमत के करीब कभी भी नजर नहीं आई